नमस्कार, एक बार पुनः स्वागत और अभिनंदन आपके अपने चैनल Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला। मात्राओं को सिखाने के बाद पठन अभ्यास का दूसरा वीडियो आपके समक्ष लेकर आई हूँ। आज हम एक कहानी लेकर आए हैं जिसका नाम है एक स्त्री का पत्र। रविन्द्रनाथ ठाकुर भारत के महान कथाकारों में से एक हैं। अत्यधिक लघु कथाओं की रचना की स्त्री का पत्र उन्हीं कथाओं में से एक है।
यहाँ पहला शब्द देखिए कि पूज्य वर, पा में ऊ की मात्रा है, उ और ऊ दो भाई हैं। उ जो है वो माँ के पेट की तरफ छिपा होता है क्योंकि उसको डर लगता है, लेकिन जो ऊ है वो बाहर की तरफ भागता है। इन चिन्हों के पहचान के लिए इस तरीके को याद रखिए। तो यहाँ पा पे ऊ की मात्रा है, यानी बदमाश भाई जो बाहर की तरफ भागता है। पूज्य, अब पू ने ज को क्या किया, अपनी तरफ खींचा, तो पूज्य वर, हम इसको क्या पढ़ेंगे, पूज्य वर। आज, अब आ पे किसकी मात्रा है, आ पे एक आपको डंडा दिख रहा है, वैसे तो ये बड़ा आ ही लिखा हुआ है, लेकिन जब इस प्रकार से खड़ी रेखा आपको दिखाई पड़े तो आप समझ जाइए कि ये आ की मात्रा है। यहाँ आ जो स्वर है वर्ण के रूप में ही आया है, लेकिन और शब्दों को बताने के लिए मैं कह रही हूँ कि इसको हम पढ़ेंगे आज, आज, पन, पन। अब पा ने न को अपनी तरफ खींचा, पन। अब आगे क्या है, द्रह में क्या लगा है, पदेन र लिखा है, इसलिए इसको हम क्या पढ़ेंगे, पंद्रह। सा ल, अब सा में क्या है, आ का डंडा खींचा हुआ है, तो साल, आज पंद्रह साल हु ए। अब यहाँ देखिए सीधा बच्चा आ गया, ये अक्षर के अंदर छिपा हुआ है, इसको हम पढ़ेंगे हु ए। हु एक गाना गाते हुए पढ़ेंगे, लेकिन जब हु की बात आएगी तो हम हिचकी लेते हुए पढ़ेंगे हु ए। ह मा रे। अब रा में किसकी मात्रा है, ए की मात्रा है। ए स्वर वर्ण याद करिए, फिर उसके चिन्ह को याद करिए। जब एक चुटकी के रूप में हम किसी भी अक्षर के ऊपर लगाते हैं तो चाहे वो र हो तो रे में बन जाता है, का हो तो के में बन जाता है, मा हो तो मे में बन जाता है। यानी ए की ध्वनि हमें सुनाई पड़ेगी इस चिन्ह के रूप में। तो हमारे ब्याह शब्द देखिए, ब्याह। अब ब जो है वो आधा है, ठीक है, जो आधे अक्षर से किसी भी शब्द की शुरुआत होती है तो बगल वाले अक्षर में जाके वो समाहित होता है, तो इसको हम व्या पढ़ेंगे। यानी ब की ध्वनि कम आ रही है और या की ज़्यादा आ रही है क्योंकि ये आधा है और ये पूरा है, तो हम पढ़ेंगे ब्याह को।
अब का में किसकी मात्रा है? ओ की मात्रा, यानी एक चुरकी और एक डंडा। वर्ण के रूप में ओ याद करिए, चिन्ह के रूप में ओ याद करिए। अब का में इस प्रकार से चिन्ह लगा तो का बन गया, को बन गया। माँ में लगेगा तो मो, सा में सो, गा में गो, यानी ओ की ध्वनि सुनाई पड़ेगी तो आपको चिन्ह याद करना पड़ेगा। तो फिर से पढ़िए, आज पंद्रह साल हुए हमारे ब्याह को, हम तब से साथ ही रहे। अब यहाँ देखिए ही यानी ई की मात्रा, ऊ की बात करें यानी बड़े ऊ की बात करें, चाहे हम ई यानी बड़ी ई की बात करें, यहाँ हम टाइम ज़्यादा लेंगे, गाना गाते हुए पढ़ेंगे। तो यहाँ बड़ी की मात्रा लगी है, सबसे पहले ई और ई को याद करिए। उस वर्ण को याद कर लिया आपने, स्वर वर्ण को, फिर उसके चिन्ह को याद करिए। जब किसी भी अक्षर की उल्टी तरफ लगता है तो छोटी, लेकिन जब सीधी तरफ लगता है तो बड़ी। जब उल्टी की तरफ लगेगा तो हम हिचकी लेके पढ़ेंगे, जब सीधे की तरफ लगेगा तो हम गाना गाते हुए पढ़ेंगे। अगर हा में उल्टी तरफ लगा होता तो ही पढ़ते, लेकिन हा में सीधी तरफ लगा है तो हम ही पढ़ेंगे। र हे। आज पंद्रह साल हुए हमारे ब्याह को, हम तब से साथ ही रहे, अब तक चिट्ठी। और यहाँ देखिए ट पे आपको एक चिन्ह दिखाई पड़ रहा होगा, इसको हम हल चिन्ह कहते हैं। यानी जितने भी गोल अक्षर हैं उनको आधा दर्शाने के लिए हल चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। बाकी जितने पाई वाले अक्षर हैं उनके पाई को निकाल दिया जाता है। तो इसको हम पढ़ेंगे चिट्ठी लिखने लिखने का मौका नहीं मिला। ध्यान क्या रखना है, माँ में औ की मात्रा है, औ वर्ण याद करिए, चिन्ह याद करिए। तो यहाँ पे दो चुरकी एक डंडा, यानी इसको हम पढ़ेंगे मौ। जब हम मौ बोलेंगे तो औ की ध्वनि सुनाई पड़ेगी और उसकी मात्रा इस प्रकार से लगाई जाएगी, मौका नहीं मिला। अब यहाँ नहीं में एक बिंदु है जिसको हम अनुनासिक के रूप में जानते हैं। ये चंद्रबिंदु ही है, लेकिन जब हम इस प्रकार से आ, मात्राओं के साथ इसका प्रयोग करते हैं तो ये बिंदु के रूप में बदल जाता है। तुम हारे तुम हारे तुम्हारे घर की मझली बहू जगन्नाथपुरी, जगन जगन, अब गाना की तरफ आएगा, जगन्नाथपुरी पुरी आई थी तीर्थ करने। तो यहाँ देखिए थ पे आपको इस प्रकार से एक चिन्ह दिख रहा है जिसको हम उड़ंती रा बोलते हैं, जिसको हम रेफ बोलते हैं। और ये जहाँ लगा होता है, यानी थ पे लगा है तो थ और त के बीच में इसको पढ़ा जाएगा तीर्थ। और ये जो भी उड़ंती रा होता है वो आधा होता है, इसको हम आधे अक्षर के रूप में पढ़ेंगे। ये र है तो हम पढ़ेंगे तीर्थ करने आई तो जाना कि दुनिया और भगवान के साथ मेरा एक और नाता भी है, इसलिए आज चिट्ठी लिखने का साहस कर रही हूँ। अब यहाँ देखिए आपको चंद्र बिंदु दिख रहा है जिसको हम अनुनासिक कहते हैं। इसको अनुनासिक इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें नाक और मुख दोनों का प्रयोग किया जाता है बोलते समय। इसे मझली बहू की चिट्ठी न समझना, वह दिन याद आता है। ध्यान रखना है जहां भी आ का डंडा होगा वहां आप मुंह खोल कर पढ़ेंगे, और जहां वर्ण में सिर्फ अ की ध्वनि सुनाई पड़ेगी वहां मुंह बंद करके पढ़ेंगे। शब्दों का उच्चारण बहुत आसानी से आप कर लेंगे। वह दिन याद आता है जब तुम लोग मुझे देखने आए थे। मुझे बारहवां साल लगा था। सुदूर गांव में हमारा घर था। पहुंचने में कितनी मुश्किल। अब ध्यान ये भी आपको यहाँ रखना है, चाहे ये क होता, म होता, च होता और बीच में अगर आधा वर्ण है तो इ की मात्रा चढ़ाने के लिए उस आधे वर्ण के पीछे से और क पे आके या स पे च पे जो भी अक्षर होगा उस पे मात्रा लगेगी। कितनी मुश्किल हुई तुम सबको मेरे घर के लोग आव भगत करते करते, और यहाँ योजक चिन्ह लगा हुआ है, हैरान हो गए। अब हाय, यहाँ आई की मात्रा है, आई को वर्ण के रूप में याद करिए, चिन्ह के रूप में याद करिए। जब भी हम कोई शब्द बोलते हैं मात्राओं के साथ तो उसकी ध्वनि हमें सुनाई पड़ती है। हैरान हो गई। विदाई की करुण अब यहाँ र पे उ की मात्रा है। र में जब उ और उ की मात्रा हम लगाते हैं तो इस प्रकार से लगाते हैं, यानी बीच में लगाते हैं। धुन गूंज उठी, मैं मझली बहू बनकर तुम्हारे घर आई। सभी औरतों ने नई दुल्हन को जांच परख कर देखा। सबको मानना पड़ा, बहू सुंदर है। मैं सुंदर हूँ, यह तो तुम लोग जल्दी भूल गए, पर मुझमें बुद्धि है, यह बात तुम लोग चाह कर भी ना भूल सके। माँ कहती थी, औरत के लिए तेज दिमाग भी एक बला है, लेकिन मैं क्या करूं, तुम लोगों ने उठते बैठते कहा यह बहू तेज है। लोग बुरा भला कहते हैं, सो कहते रहें, मैंने सब माफ कर दिया। मैं छिप छिप कर कविता लिखती थी। कविताएं थीं तो मामूली, लेकिन उनमें मेरी अपनी आवाज़ थी। वे कविताएं तुम्हारे रीति रिवाजों के बंधनों से आज़ाद थीं। मेरी नन्ही बेटी को छीनने के लिए मौत मेरे बहुत पास आई, उसे ले गई पर मुझे छोड़ गई। माँ बनने का दर्द मैंने उठाया, पर माँ कहलाने का सुख ना पा सकी। इस हादसे को भी पार किया, फिर से जुट गई रोजमर्रा के काम काज में। गाय भैंस सानी पानी में लग गई। तुम्हारे घर का माहौल रूखा और घुटन भरा था। यह गाय भैंस ही मुझे अपने से लगते थे। इसी तरह शायद जीवन बीत जाता।
आज का यह पत्र लिखा ही नहीं जाता, लेकिन अचानक मेरी गृहस्थी। अब यहाँ ग में देखिए री की मात्रा लगा है, इसको गृहस्थी नहीं पढ़ेंगे क्योंकि पदेन रा नहीं है, री है। तो जो मात्रा होती है वही ध्वनि निकलती है, हमेशा याद करिए। ई है तो उ की ध्वनि नहीं सुनाई पड़ेगी, तो री है तो रा की ध्वनि नहीं सुनाई पड़ेगी। गृहस्थी में जिंदगी का एक बीज आ गिरा, यह बीज जड़ पकड़ने लगा और गृहस्थी की पकड़ ढीली होने लगी। जेठानी जी की बहन बिंदु अपनी माँ के गुजरने पर हमारे घर आ गई। मैंने देखा तुम सभी परेशान थे। जेठानी जी के पीहर की लड़की ना रूपवती ना धनवती। जेठानी दीदी इस समस्या को लेकर उलझ गई। एक तरफ बहन का प्यार तो एक तरफ ससुराल की नाराजगी। अनाथ लड़की के साथ ऐसा रूखा बर्ताव होते देख मुझसे रहा ना गया। मैंने बिंदु को अपने पास जगह दी। जेठानी दीदी ने चैन की सांस ली। गलती का बोझ मुझ पर आ पड़ा। पहले मेरा स्नेह पाकर बिंदु सकुचाती थी, पर धीरे धीरे वह मुझे बहुत प्यार करने लगी। बिंदु ने प्रेम का विशाल सागर मुझ पर उड़ेल दिया। अब यहाँ मैंने बताया है ड य और ढ में अगर बिंदु लग जाता है तो ड ढ ण और ढ़ में बदल जाता है, तो इसीलिए उसको उडेल नहीं पढ़ेंगे, उड़ेल दिया। मुझे कोई इतना प्यार और सम्मान दे सकेगा, यह मैंने सोचा भी न था। बिंदु को जो प्यार दुलार मुझसे मिला वह तुम लोगों को फूटी आंखों नहीं सुहाया। याद आता है वह दिन जब बाजू बंद गायब हुआ। बिंदु पर चोरी का इल्ज़ाम लगाने में तुम लोगों को पल भर की झिझक ना हुई। बिंदु को बदन पर जरा सी लाल घमोरी क्या निकली, तुम लोग झट बोले चेचक। किसी इल्ज़ाम का सुबूत ना था। सबूत के लिए उसका बिंदु होना ही काफ़ी था। बिंदु बड़ी होने लगी, साथ साथ तुम लोगों की नाराज़गी भी बढ़ने लगी। जब लड़की को घर से निकालने की हर कोशिश नाकाम हुई, तब तुमने उसका ब्याह तय कर दिया। लड़के वाले लड़की देखने तक ना आए। तुम लोगों ने कहा ब्याह लड़के के घर से होगा, यही उनके घर का रिवाज है। सुनकर मेरा दिल कांप उठा। ब्याह के दिन तब बिंदु अपनी दीदी के पांव पकड़कर बोली, दीदी मुझे इस तरह मत निकालो, मैं तुम्हारी गौशाला में पड़ी रहूंगी, जो कहोगी सो करूंगी। बेसहारा लड़की सिसकती हुई मुझसे बोली, दीदी क्या मैं सचमुच अकेली हो गई हूँ? मैंने कहा, ना बिंदु ना, तुम्हारी जो भी दशा हो मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जेठानी दीदी की आंखों में आंसू थे, उन्हें रोक कर वह बोली, बिंदिया याद रख, पति ही पत्नी का परमेश्वर है। तीन दिन हुए बिंदु के ब्याह को। सुबह गाय भैंस को देखने गौशाला में गई तो देखा एक कोने में पड़ी थी बिंदु। मुझे देखकर फपक कर रोने लगी। बिंदु ने कहा कि उसका पति पागल है। बेरहम सास और पागल पति से बचकर वह बड़ी मुश्किल से भागी। से और घृणा से मेरे तन बदन में आग लग गई। मैं बोल उठी, इस तरह का धोखा भी भला कोई ब्याह है? तू मेरे पास ही रहेगी, देखूं तुझे कौन ले जाता है। तुम सबको मुझ पर बहुत गुस्सा आया। सब कहने लगे, बिंदु झूठ बोल रही है। कुछ ही देर में बिंदु के ससुराल वाले उसे लेने आ पहुँचे।
मुझे अपमान से बचाने के लिए बिंदु खुद ही उन लोगों के सामने आ खड़ी हुई। वे लोग बिंदु को ले गए। मेरा दिल दर्द से चीख उठा। मैं बिंदु को रोक ना सकी। मैं समझ गई कि चाहे बिंदु मर भी जाए, वह अब कभी हमारी शरण में नहीं आएगी। तभी मैंने सुना कि बड़ी बुआ जी जगन्नाथपुरी तीर्थ करने जाएँगी। मैंने कहा, मैं भी साथ जाऊँगी। तुम सब यह सुनकर खुश हुए। मैंने अपने भाई शरत को बुला भेजा। उससे बोली, भाई, अगले बुधवार को मैं पुरी जाऊँगी। जैसे भी हो बिंदु को उसी गाड़ी में बिठाना होगा। उसी दिन शाम को शरत लौट आया। उसका पीला चेहरा देखकर मेरे सीने पर सांप लोट गया। मैंने सवाल किया, उसे राजी नहीं कर पाए? उसकी ज़रूरत नहीं। बिंदु ने कल अपने आप को आग लगाकर आत्महत्या कर ली। शरत ने उत्तर दिया। मैं स्तब्ध रह गई। मैं तीर्थ करने जगन्नाथपुरी आई हूँ। बिंदु को यहाँ तक आने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन मेरे लिए यह जरूरी था। जिसे लोग दुख कष्ट कहते हैं, वह मेरे जीवन में नहीं था। तुम्हारे घर में खाने पीने की कमी कभी नहीं हुई। तुम्हारे बड़े भैया का चरित्र जैसा भी हो, तुम्हारे चरित्र में कोई खोट न था। मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन अब मैं लौट कर तुम्हारे घर नहीं आऊँगी। मैंने बिंदु को देखा। घर गृहस्थी में लिपटी औरत का परिचय मैं पा चुकी। अब मुझे आपकी ज़रूरत नहीं। मैं तुम्हारी चौखट लांघ चुकी। इस वक्त मैं अनंत नीले समुद्र के सामने खड़ी हूँ। तुम लोगों ने अपने रीत रिवाजों के पर्दे में मुझे बंद कर दिया था। ना जाने कहाँ से बिंदु ने इस पर्दे के पीछे झांक कर मुझे देख लिया और उसी बिंदु की मौत ने हर पर्दा गिराकर मुझे आज़ाद किया। मझली बहू खत्म हुई। क्या तुम सोच रहे हो कि मैं अब बिंदु की तरह मरने वाली हूँ? डरो मत, मैं तुम्हारे साथ ऐसा पुराना मजाक नहीं करूँगी। मीराबाई भी मेरी तरह औरत थी, उसके बंधन भी कम नहीं थे। उनसे मुक्ति पाने के लिए उसे आत्महत्या तो नहीं करनी पड़ी। मुझे अपने आप पर भरोसा है, मैं जी सकती हूँ, मैं जीऊँगी, तुम लोगों के आश्रय से मुक्त। धन्यवाद।